जय हिंद, मैं हूं संजय विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं Agri Mantra changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करेंगे फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी भारतीय खाद्य निगम में आई हुई वैकेंसी के बारे में। सारा कुछ डिटेल इस वीडियो में बताने वाले हैं। क्या है क्वालिफिकेशन, क्या मांगा गया है, एज लिमिट क्या है, पे स्केल क्या है, एग्जाम का पैटर्न क्या है और परीक्षा कब होगी, सब कुछ इस वीडियो में हम बताएंगे। आप इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जिसको हम भारतीय खाद्य निगम भी कहते हैं। यहाँ पे इन्होंने असिस्टेंट जनरल मैनेजर की अलग-अलग डिपार्टमेंट के हिसाब से इन्होंने यहाँ पे वैकेंसी निकाली है। तो जो एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स के लिए जो वैकेंसी है वो है AGM टेक्निकल, ठीक है, शॉर्ट में हम कह सकते हैं AGM टेक्निकल, ठीक है। और इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पे आप विजिट कर सकते हैं F C I dot government dot in पर। अब हम जानेंगे कि कितना वैकेंसी आया है। जो असिस्टेंट जनरल मैनेजर है, जिसको जो टेक्निकल ग्रुप के लिए है यानी एग्रीकल्चर वालों के लिए है, यहाँ पे ये पोस्ट कोड है बी। और पे स्केल की अगर हम बात करें तो साठ हज़ार रुपये से लेके एक लाख अस्सी हज़ार रुपये तक काफ़ी अच्छा पैकेज FCI के द्वारा दिया जा रहा है, ठीक है। और जो मैक्सिमम एज लिमिट का क्राइटेरिया इन्होंने रखा है एक जनवरी 2021 तक आपका मतलब मैक्सिमम 28 साल वाला कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकता है, ठीक है। और फिर रिजर्वेशन यानी कैटेगरीज के हिसाब से अलग-अलग यहाँ पे जो वैकेंसी है वो दे रखी है, नंबर ऑफ वैकेंसी। और टोटल जो वैकेंसी आई है AGM टेक्निकल की वो 27 वैकेंसी है, ठीक है। अब आगे हम इसका क्वालिफिकेशन जानते हैं। जो AGM टेक्निकल के लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो आपके पास अगर बीएससी एग्रीकल्चर है कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और मिनिमम आपका पचपन परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा फिर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट भी इसके लिए एलिजिबल हैं, फूड साइंस बीई डिग्री और बीटेक डिग्री वाले फूड साइंस वाले भी इसके लिए एलिजिबल हैं। यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात है कि बीएससी एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहते हैं। यहाँ पे हम बात करेंगे कि कोई भी कैंडिडेट केवल एक ही पोस्ट के लिए यहाँ पे आवेदन ये कर सकता है, ऐसा इस नोटिफिकेशन में लिखा गया है। और जो आपका एप्लीकेशन है वो ऑनलाइन मोड पे ही आपको फिल करना है और एग्जामिनेशन भी आपका ऑनलाइन मोड पे ही होगा, ठीक है। और फिर रिजर्वेशन की अगर हम बात करें तो एस सी, एस टी और ओ बी सी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए एज का जो रिलेक्शन रिलैक्सेशन है वो पाँच साल का दिया गया है एस सी, एस टी के लिए, जबकि ओ बी सी के लिए तीन साल का यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया गया है। और जो भी आपका क्वालिफिकेशन है और आपके पास जो भी वर्क का एक्सपीरियंस है अलग-अलग पोस्ट में मांगा है, एग्रीकल्चर में तो नहीं मांगा गया है, तो क्वालिफिकेशन जो है आपका एक जनवरी 2021 तक पूर्ण रूप से कंप्लीट होना चाहिए। यानी कि जिस किसी विद्यार्थी के पास बीएससी एग्रीकल्चर की डिग्री एक जनवरी से पहले कंप्लीट है तो वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, यानी कि फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। आगे इनका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसमें आपका एक ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, फिर उसमें जो स्टूडेंट सिलेक्ट होंगे, शॉर्टलिस्ट होंगे, उनका फिर एक पर्सनल इंटरव्यू होगा, फिर उसके बाद आपका ज्वाइनिंग मिल जाएगा, जो भी आगे का प्रोसेस रहेगा, ठीक है। और आपका जो एग्ज़ाम है उसमें आपको मतलब इंटरव्यू के लिए जो आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा उसमें आपको मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स लाना पड़ेगा ऑनलाइन टेस्ट में, जनरल कैटेगरी, अनरिजर्व के लिए और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए। और 45 परसेंट मार्क्स आपको मिनिमम लाना पड़ेगा एससी, एसटी और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। यानी कि जो भी आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, आगे हम जानेंगे क्या होगा उसका पैटर्न, एग्जाम पैटर्न, उसमें आपको मिनिमम 50 परसेंट मार्क्स लाना पड़ेगा ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट्स के लिए और एससी, एसटी और ओबीसी वाले कैंडिडेट के लिए 45 परसेंट मार्क्स लाना होगा। फिर उसके बाद ही आप आगे इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट होंगे, ठीक है। और इन्होंने जो वेटेज रखा है ऑनलाइन टेस्ट का रखा है नब्बे परसेंट और इंटरव्यू का रखा है इन्होंने दस परसेंट, ठीक है। और फिर जो स्टूडेंट इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट होंगे तो एक पोस्ट के लग, लगभग ये तीन कैंडिडेट्स को ये इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, ठीक है। आगे हम बात करें इसके एग्जाम पैटर्न की, तो जो AGM technical post code B, यहाँ पे जो आपका टोटल 180 क्वेश्चन होंगे और 180 ही नंबर का ये आपका क्वेश्चन पेपर होगा। जो समय है आपका वो ढाई घंटे का होगा और इसमें दो भागों में उसको बांटा गया है जनरली, जनरल एप्टीट्यूड में जिसमें 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन जो होगा 0.5 मार्क्स का होगा। और जो आपका सब्जेक्ट होगा रिलेवेंट टेक्निकल जो आपका सब्जेक्ट होगा उसमें आपके 60 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन जो होगा वो दो मार्क्स का होगा। और जो टोटल जो आपका नंबर होगा पेपर का वो 180 मार्क्स होगा, ठीक है। और इसमें किसी भी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। यहाँ पे जैसे जनरल एप्टीट्यूड की हम बात करें तो रीजनिंग, डाटा एनालिसिस और न्यूमेरिकल एबिलिटी के यहाँ पे 30 क्वेश्चन होंगे। जनरल अवेयरनेस, करंट अफेयर्स के यहाँ पे 30 क्वेश्चन होंगे और मैनेजमेंट और एथिक्स के 30 क्वेश्चन और agriculture agriculture economics, economy, computer awareness के यहाँ पे 30 क्वेश्चन होंगे। और जो आपका रिलेवेंट डिसिप्लिन है, जो भी आपका सब्जेक्ट ग्रुप होगा उसके यहाँ पे 60 क्वेश्चन होंगे। तो टोटल हम यहाँ पे बात करेंगे तो 180 क्वेश्चन यहाँ पे हो जाएंगे। अब अगर हम यहाँ पे सिलेबस की बात करें तो जो असिस्टेंट जनरल मैनेजर टेक्निकल का जो सिलेबस है, एग्रीकल्चर से क्वेश्चन आएंगे, एग्रीकल्चर सब्जेक्ट से, यहाँ पे सब कुछ डिटेल में दे रखा है, आप देख सकते हैं। फिर बायोटेक्नोलॉजी से, फिर एंटोमोलॉजी से और केमिस्ट्री से, ये सब मेजर मेजर सब्जेक्ट ग्रुप हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और अब हम आगे अगर बात करें तो जो एप्लीकेशन फॉर्म आपका भरना स्टार्ट होगा वो होगा 1 मार्च 2021 से, यानी कि एक तारीख से इसके फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे। और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फिल करने की और पेमेंट देने की वो है आपकी 31 मार्च 2021। तो पूरा एक महीने का समय मिलेगा स्टूडेंट को एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने का। और जो भी आपका कॉल लेटर रहेगा एग्ज़ाम के लिए एडमिट कार्ड जिसको हम कह सकते हैं, वो जो भी आपकी डेट अनाउंस्ड होगी उसके 10 दिन पहले ही वो रिलीज़ कर देंगे, ठीक है। और अगर हम अब बात करें डेट ऑफ ऑनलाइन एग्ज़ाम की, तो जो आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम है टेंटेटिव इन्होंने बताया है कि मई और जून के महीने में ये इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करा सकते हैं। ये टेंटेटिव डेट है, परिस्थिति के हिसाब से आगे पीछे भी डेट को किया जा सकता है। अभी इन्होंने इस डेट को फिक्स नहीं किया है, महीना बताया है मई और जून के आसपास इस एग्ज़ाम को इनको लेना है। और इन्होंने बोला है कि जब भी अनाउंस होगा आप ऑफिशियल वेबसाइट से यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जो एप्लीकेशन की फ़ीस है, जो शुल्क है, वो एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू बी डी और वुमेन कैंडिडेट्स के लिए कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, मतलब आपको यहाँ पे जीरो पैसा देना है, कोई आपका एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगा। बाकी जो जो अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पे एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन के लिए देना होगा। अब हम बात करेंगे आगे एग्जामिनेशन सेंटर्स की, कौन-कौन सी स्टेट में सेंटर को दिया गया है। यहाँ पे स्टेट और यूटी के नाम हैं और जो भी फेमस फेमस सिटीज़ हैं, शहर हैं, उनके यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर दिए गए हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आंध्र प्रदेश में अमरावती और विजयवाड़ा यहाँ पे सेंटर है, अरुणाचल प्रदेश में ईटानगर, असम में गुवाहाटी, बिहार में पटना, छत्तीसगढ़ में रायपुर, दिल्ली में दिल्ली और एनसीआर, गुजरात में अहमदाबाद, हरियाणा में पंचकुला, हिमाचल प्रदेश में शिमला, जम्मू कश्मीर में और लद्दाख में भी, लद्दाख यूटी में भी जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो है जम्मू, ठीक है। फिर आगे झारखंड में जो सेंटर दे रखा है, एक ही एग्जाम सेंटर दे रखा है रांची, कर्नाटक में बेंगलोर और केरला में तिरुवनंतपुरम, मध्य प्रदेश में भोपाल, महाराष्ट्र में मुंबई, मेघालय में शिलोंग, नागालैंड में दीमापुर, उड़ीसा में भुवनेश्वर, पंजाब में चंडीगढ़, राजस्थान में जयपुर, तमिलनाडु स्टेट में चेन्नई, तेलंगाना स्टेट में हैदराबाद, उत्तर प्रदेश में लखनऊ और उत्तराखंड में देहरादून और लास्ट जो वेस्ट बंगाल स्टेट है उसमें कोलकाता एग्जामिनेशन सेंटर इन्होंने दे रखा है। तो ये था इस वीडियो में। जैसे ही फाइनल डेट फाइनलाइज होगी इस वीडियो के इस चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा। ऐसी ही और सारी जानकारियों को जानने के लिए Agri Mantra से जुड़े रहिए। जो स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और चाहें तो Agri Mantra के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।